जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. तो दोस्तों, आज के डिफेंस अपडेट के वीडियो में आप लोगों को कुछ महत्वपूर्ण डिफेंस अपडेट के बारे में बताऊंगा, जिनमें सबसे पहला है किस तरीके से जर्मनी के द्वारा निर्मित सबमरीन में Russia के टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि वीडियो का दूसरा हिस्सा BMP three infantry fighting vehicle को लेके है, जिसमें नया इंजन और पैरानोमिक साइट को लगाया गया है। तीसरा अपडेट अमेरिका के लिए बनाया गया नया जहाज USS Canberra को लेके है, जबकि वीडियो के सबसे आखिरी हिस्से में रशियन हेलीकॉप्टर ka 226t के लिए बनाया गया तीन अलग अलग इंजन के बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही के कुछ रिपोर्टों के मुताबिक German Navy के लिए बनाया गया सबमरीनों में Russian Technology से बनाया हुआ नेविगेशन इक्विपमेंटों के इस्तेमाल होने का बात उठाया गया। और दोस्तों, इसके बाद ये जर्मनी के अंदर लॉ मेकरों के बीच में एक तरीके से चर्चा का मुद्दा बना हुआ है और इस मुद्दे को लेके काफी गर्मा गर्मी भी हो रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक German Navy के सबमरीनों में Navi Sailor four one double zero product नाम से एक इलेक्ट्रॉनिक चार्ट डिस्प्ले और information system का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसे ECDIS भी कहा जाता है। और दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी बताया जाता है कि इस सिस्टम को बेसिकली Transas नामक एक कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जो Russia के सेंट Petersburg से जुड़ा हुआ है। इवन इस कंपनी के एक हिस्से को फिनलैंड के वाटसिला कंपनी के द्वारा भी 2018 में खरीदा गया था। दोस्तों, Navi Sailor 4000 सीरीज असल में एक ऐसा सिस्टम होता है जिसे nautical maps के digital वर्जन भी कहा जाता है। और दोस्तों, ये एक ऐसा स्टैंडर्ड इक्विपमेंट है जिसे कई साल कॉमर्शियल व्हीकल में भी इस्तेमाल किया जाता है, जबकि Western गवर्नमेंटों के द्वारा इसे security forces के लिए भी अतीत में इस्तेमाल किया जाता था। दोस्तों, इस रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि पूर्व श्रोडर गवर्नमेंट के द्वारा German Navy के दो सबमरीनों में इन सिस्टमों को इस्तेमाल करने के लिए अनुमति दिया गया था और ये दो सबमरीन U35 और U36 है, जिसे 2015 और 2016 में रेस्पेक्टिवली लॉन्च किया गया था। और दोस्तों, ये दोनों ही सबमरीन German Navy के टाइप 121 के बेहतरीन कैटेगरी का सबमरीन है और U35 और U36 इस क्लास के पांचवा और छठा सबमरीन है। इन सबमरीनों को German Navy के अलावा इटली के द्वारा भी इस्तेमाल किया जाता है, जबकि नॉर्वे भी ऐसे सबमरीनों को खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है। 1450 टन के ये सबमरीन लंबाई में करीबन छप्पन मीटर है, जबकि इसका बीम करीबन सात मीटर और ड्राफ्ट करीबन छह मीटर है। इसमें एक एमटीयू के डीजल इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसका रफ्तार 20 नॉट के करीबन है। 700 मीटर के गहराई में जाने का क्षमता रखने वाला यह सबमरीन 8000 nautical माइल मतलब करीबन 14,800 किलोमीटर तक आसानी से ट्रैवल कर सकता है। नॉर्मली बिना स्नॉर्कल के ये तीन हफ्ते तक ट्रैवल कर सकता है, जबकि स्नॉर्कल के सहारे ये 12 हफ्ते तक आसानी से ट्रैवल कर सकता है। इसमें छह पाँच सौ तैंतीस मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब का इस्तेमाल हुआ है और ये तेरह टॉर्पेडो या फिर चौबीस टॉर्पेडो ट्यूब लॉन्च माइन को कैरी कर सकता है। इसके अलावा इसमें आईडीएएस मिसाइल और 24 एक्सटर्नल नेवल माइन भी इस्तेमाल करने का ऑप्शन है। दोस्तों, अब चलिए वीडियो का दूसरा अपडेट मतलब Russia के BMP three infantry fighting vehicle में इस्तेमाल होने वाले नया इंजन और पैनोरामिक साइट के बारे में जानते हैं। हाल ही में कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Russia द्वारा अपने BMP three infantry fighting vehicle में एक नया UTD thirty two T turbocharge diesel engine और कमांडर सेंसर सूट में एक नया पैनोरामिक साइट को इंस्टॉल करने का सोच विचार किया जा रहा है, जबकि इसके बारे में रोस्टेक कॉर्पोरेशन की तरफ से भी तास न्यूज एजेंसी को इन्फॉर्मेशन दिया गया है और तास न्यूज में भी इसके बारे में आर्टिकल छप चुका है। तास न्यूज़ के रिपोर्ट के मुताबिक रोस्टेक कॉर्पोरेशन के द्वारा उन्हें जानकारी दिया गया है कि ये जो नया इंजन मतलब U T D thirty two T का बात कहा जा रहा है, यह असल में 660 एचपी के पावर वाला एक इंजन है जो पहले इंजन के मुकाबले में ज़्यादा क्षमताशाली है। एवं इस इंजन के लॉन्च टाइम भी काफ़ी कम है और काफ़ी आसानी से एग्जिस्टिंग व्हीकलों को भी अपग्रेड करते हुए ये नया इंजन लगाया जा सकता है। इंजनों के वजह से व्हीकल के मैन्यूवरेबिलिटी भी बढ़ेगा, साथ में ये जो लैंड प्लेटफॉर्म है, इसका कैपेबिलिटी भी पहले के तुलना में काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। जबकि उसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि हाई प्रिसीजन हथियारों के लिए BMP थ्री के कमांडर सेंसर सूट में एक नया पैनाडमिक साइट को भी लगाया जाएगा जो थर्मल इमेजिंग सेंसर से लैस होगा। जबकि प्रेस डिपार्टमेंट के खबरों के मुताबिक इन व्हीकलों में एक नया कम्युनिकेशन सिस्टम को भी लगाया जाएगा और इसके बारे में भी जानकारी रोस्टेक कॉर्पोरेशन की तरफ़ से दिया गया। रोस्टेक कॉर्पोरेशन के मुताबिक रशियन आर्मी के जरूरतों को देखते हुए नया कम्युनिकेशन डिवाइसेस का डेवलपमेंट किया गया है और इसका इस्तेमाल इन व्हीकलों में किया जा रहा है। दोस्तों, इसके अलावा BMP थ्री को Russia के जरूरतों को देखते हुए और भी कई हद तक मॉडर्नाइज करने का बात कहा जा रहा है, जिनमें हाईली प्रिसीजन हथियारों का इस्तेमाल करते हुए मॉडर्नाइजेशन एक प्रमुख हिस्सा होगा। वैसे अगर देखा जाए तो सोवियत जमाने में डेवलप किया हुआ इन व्हीकलों को कई बार अपग्रेड किया जा चुका है, लेकिन अब Russia इनमें कुछ नए तरीके के हथियार और नया तरीके के सेंसर्स का इस्तेमाल करते हुए इसे काफ़ी हद तक मॉडर्नाइज कर चुका है। 1987 में डिज़ाइन किया गया इन व्हीकलों को 1990s में Russia द्वारा दुनिया के सामने लाया गया था और तब से लेकर अब तक बड़े मात्रा में इनका प्रोडक्शन भी Russia द्वारा किया गया। इवन मैं आप लोगों को सुबह के वीडियो में यह भी बता चुका हूँ कि किस तरीके से Russia द्वारा इसे अपने पैसिफिक फ्लीट के मरीन्स में भी शामिल किया गया और फार ईस्ट मतलब व्लादिवोस्तोक के रीजन में भी इसका डिप्लॉयमेंट शुरू हो चुका है। दोस्तों, चलिए वीडियो का तीसरा अपडेट मतलब अमेरिका के नया जहाज़ मतलब USS Canberra के बारे में जानते हैं। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया यूएसए की तरफ़ से जानकारी दिया गया है कि 2 अप्रैल के दिन कंपनी द्वारा USS Canberra को लॉन्च किया गया। और दोस्तों, ये कंपनी की तरफ़ से बनाया हुआ जहाजों में से 2021 का पहला लॉन्च है। USS Canberra असल में इंडिपेंडेंट क्लास के लिटरल कॉम्बैट शिप है, जिसे एलसीएस भी कहा जाता है। और ये ऑस्ट्रेल कंपनी को मिला हुआ 19 जहाजों के कॉन्ट्रैक्ट में से एक जहाज़ है। दोस्तों, इंडिपेंडेंट क्लास के लिटरल कॉम्बैट जहाजों को high speed shallow water craft भी कहा जाता है, जिसे बेसिकली फोकस्ड मिशनों के लिए डिज़ाइन और डेवलप किया गया है। इस तरीके के जहाज़ इंडिपेंडेंटली भी ऑपरेट हो सकता है और ग्रुप में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बेसिकली इन जहाजों को कोस्टल एरिया में ऑपरेट करने के लिए ही डिज़ाइन किया गया है और इसके हाई स्पीड और हाई मैन्यूवर होने के वजह से ऐसे शैलो वाटर में ये काफ़ी बेहतरीन जहाज़ साबित होता है, जबकि इन जहाजों के पास ओपन सी में भी ऑपरेट होने का क्षमता है। इन जहाजों को ऐसे बनाया गया है कि ये मल्टीपल थ्रेट को काउंटर कर सकता है, जिनमें surface warfare, mine warfare, anti submarine warfare शामिल है। जबकि इस क्लास के LCS 10 मतलब यूएसएस गैब्रियल गिफर्ड्स को भी पैसिफिक कमांड में डिप्लॉय किया गया है। बाकी के जहाज़ अमेरिका द्वारा सैन डिएगो बेस में तैनात किया गया है और ये कोस्टल एरिया में ऑपरेट होता है। दोस्तों, इंडिपेंडेंट क्लास के जहाजों के वज़न करीबन 2300 टन के आसपास है और इसका लंबाई करीबन 127 मीटर है, चौड़ाई 32 मीटर और ड्राफ्ट करीबन चार तीन मीटर के साथ ये एक फ्रिगेट कैटेगरी का जहाज़ है। दोस्तों, इसमें दो General Electric L M two five double zero gas turbine का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा दो M T U twenty V eight thousand series diesel engine का भी इस्तेमाल हुआ है। जहाजों के वज़न या इस कैटेगरी के अन्य जहाजों के साथ इसको अगर कंपेयर किया जाता है तो ये रफ्तार के मामले में काफ़ी आगे है और इसका रफ्तार करीबन 44 नॉट मतलब करीबन 81 किलोमीटर पर आवर तक है। इवन जहाज़ के रेंज करीब करीब 8000 किलोमीटर के आसपास है और इसे ऑपरेट करने के लिए 40 क्रू के साथ 35 मिशन क्रू का भी आवश्यकता है। दोस्तों, इस जहाज़ में हथियार के रूप में एक BAE system mark 110 57 millimetre का गन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा एक रेथियन के बनाया हुआ C RAM close in weapon system भी है। चार पचास कैलिबर के गन का भी इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें आठ PGM one eight four naval strike missile भी है। चौबीस AGM one one four L Hellfire मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए इसमें वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को भी लगाया गया है, जबकि इसके अलावा स्पेशल मिशन पर्पोज में इसमें स्पेशल हथियारों को भी लगाया जा सकता है। जहाजों के पास हेलीकॉप्टर को भी कैरी करने का क्षमता है और ये एक M S sixty R Sea Hawk हेलीकॉप्टरों को कैरी कर सकता है, जबकि इसके अलावा ये दो M Q eight B fire scout या फिर एक M Q eight C fire scout unmanned aerial vehicle को भी कैरी कर सकता है। दोस्तों, अब चलिए वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट मतलब के ए टू टू सिक्सटी हेलीकॉप्टरों के लिए बनाए जाने वाले इंजनों के तीन प्रोटोटाइपों के बारे में जानते हैं। हाल ही में Russia के रोस्टेक कॉर्पोरेशन की तरफ़ से जानकारी दिया गया है कि Russia के के ए टू टू सिक्सटी हेलीकॉप्टरों के लिए बनाए जाने वाले इंजन के तीन प्रोटोटाइप निर्माण किया जाएगा। Russia के यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन के अंतर्गत क्लिमोव द्वारा इंजनों के प्रोटोटाइप को 2021 के अंत तक दुनिया के सामने लाया जाएगा। फ़िलहाल इन हेलीकॉप्टरों के इस्तेमाल के लिए V K F six five zero V engine का निर्माण क्लिमोव की तरफ़ से किया जा रहा है। स्टेटमेंट के मुताबिक इंजनों को हाल ही में परीक्षण किया गया है और परीक्षण के सफलता के बाद अब कंपनी के द्वारा इंजनों के प्रोटोटाइपों को निर्माण करने की तरफ़ आगे बढ़ा जा रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये टू टू सिक्सटी वही हेलीकॉप्टर है जिसे लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर के रूप में भारत द्वारा Russia से खरीदा जा रहा है। इवन हेलीकॉप्टरों को भारत में भी मैन्युफैक्चर करने का बात कहा जा रहा है और फ़िलहाल दोनों देशों के बीच में डील में कुछ मुद्दों को लेकर चर्चा किया जा रहा है, जिसे लेकर दोनों देश एक सहमत नहीं हुआ है। इन लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों में जो फ़िलहाल इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा है वो असल में टर्बोमैका एरियस टू जी वन इंजन है, जिसका क्षमता 435 किलोवाट है। जबकि Russia का जो वी के सिक्स फाइव जीरो we engine का इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है, उसे लेकर रशियन कंपनियों का यह भी दावा है कि इन इंजन का क्षमता करीबन साढ़े छह सौ एचपी तक हो सकता है मतलब 484 किलोवाट के समान। दोस्तों, फ़िलहाल ये जानकारी अवेलेबल नहीं है कि भारत द्वारा जिन हेलीकॉप्टरों को Russia से खरीदना या भारत में मैन्युफैक्चर करने का बात कहा जा रहा है, उसमें किस तरीके का इंजन का इस्तेमाल होगा और क्या रशियन निर्मित इंजनों को Russia द्वारा भारत को भी अपने हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल करने के लिए ऑफ़र किया गया है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।